हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए, जिससे आपको नया नया वीडियो मिलता रहे। साथ ही बेल आइकन की घंटी को दबा दे। शराब आज के समय में बहुत ही खतरनाक नशा बन गया है, जो परिवार को तबाह कर रहे हैं, आर्थिक क्षति पहुंचा रहे हैं, स्वयं को बर्बाद कर रहे हैं। अधिक शराब पीने से लीवर, किडनी, हार्ट सभी रोग प्रभावित हो जाते हैं, जिसकी वजह से व्यक्ति दिनों दिन कमज़ोर होता जाता है, वह काल के मुंह में भी समा जाता है। आज के समय में बड़े से लेकर छोटे तक का सभी लोग शराब के गिरफ्त में हैं। मुंह में स्वाद के लिए खैनी, तंबाकू, गुटखा, जर्दा चबाते हैं, जिससे मुंह के कैंसर हो जाते हैं, जो बहुत ही खतरनाक रोग है। एक बार हो जाने से उसका दूर हो जाना बहुत ही कठिन हो जाता है या भयंकर रोग हो जाता है। समाज उसे निम्न दृष्टि से देखा जाता है। शराब की वजह से परिवार में शांति नहीं रह पाता, पति पत्नी में लड़ाई, माता पिता में लड़ाई हो जाती है, समाज में लड़ाई हो जाता है, बहुत सारी जगह दुर्घटना हो रहा है। ये अधिक शराब के सेवन की वजह से है, जो पूरे समाज परिवार को बर्बाद कर रहे हैं। ऐसी शराब को दूर करने के लिए हमारी आयुर्वेद में बहुत ही ज़बरदस्त औषधि है, जिसका सेवन करने से व्यक्ति धीरे धीरे शराब छोड़ देता है तथा शराब के प्रति उसका विचार नहीं जाता। तो ऐसे ही ज़बरदस्त प्रयोग आजमाया हुआ है, बहुत सारे लोगों का जीवन में शराब दूर हुआ है, तंबाकू दूर हुआ है, सिगरेट के धुएँ दूर हुआ है, खैनी खाने की आदत दूर हुआ है। तो सबसे पहला प्रयोग आपको करना है, सौ ग्राम आपको सौंफ लेना है, सौ ग्राम अजवाइन लेना है और पचास ग्राम काला नमक, तीनों को अच्छी तरीक़ा से कूटे, कपड़ छान करें और उसको किसी डिब्बे में भर कर रख दीजिए। जब शराबी व्यक्ति खाना खाए या रोटी खाए तो उस रोटी या खाना में एक एक चम्मच सुबह शाम मिला दीजिए, जिससे व्यक्ति का शराब पीना धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा, उसके शराब पीने की आदत लत दूर हो जाएगा, उसके मन शराब के प्रति नहीं जाएगा।
यह बिल्कुल आजमाया हुआ है। पंद्रह दिन लगातार प्रयोग करने से लगभग पचहत्तर परसेंट शराब छूट जाता है। व्यक्ति को बिना बताए उसके सब्ज़ी में, रोटी में या जो उसको पसंद रहता है उसमें मिला दीजिए, उसकी इच्छा बिल्कुल ही मर जाएगा, शराब के प्रति ध्यान ही नहीं जाएगा। और इस तरह से धीरे धीरे उसका शराब पीना छूट जाएगा। और आपको दूसरा प्रयोग करना है। अगर इस प्रयोग को कर रहे हैं तो दूसरा प्रयोग को आपको नहीं करना, केवल दोनों में से एक ही प्रयोग को करना है। दूसरा प्रयोग आपको होम्योपैथी, जो अदरक का लिक्विड होता है, ये आयुर्वेद में भी उपलब्ध नहीं है, लेकिन होम्योपैथिक में उपलब्ध है। होम्योपैथिक के दवाई की दुकान पर आपको मिल जाएगा। सल्फर एक सौ, अगर कम मात्रा में शराब का सेवन कर रहे हैं तो उसे दो सौ दीजिए, सल्फर दो सौ आपको दो बूंद देना है। अगर शराब का सेवन अधिक मात्रा में कर रहे हैं तो उसको सल्फर वन हंड्रेड देना है, सल्फर सौ देना है। दो बूंद सुबह, दो बूंद शाम को उसको देना है। उसको बताए नहीं कि उस पर क्या दिया है, क्या मिला कर दिया है, उसको ऐसे दीजिए उसके जानकारी के अभाव में, तो ये धीरे धीरे छूट जाएगा। ये सौ लोगों में से नब्बे लोगों का छूट चुका है। ये अद्भुत उपचार है। इसके द्वारा बहुत सारे लोग शराब से दूर हो गए हैं, जो आज मान सम्मान की ज़िंदगी जी रहे हैं। तो आपको दोनों में से एक ही का प्रयोग करना है, दोनों का प्रयोग नहीं करना है। जो आपको अच्छा लगे। ये सल्फर सौ आपको पचास से साठ रुपया में मिल जाएगा। और जो अजवाइन और सौंफ, अदरक, ये बहुत ही कम मात्रा में, बहुत ही कम शुल्क में आपके पास उपलब्ध हो जाएगा। तो इस दोनों प्रयोग में से एक का प्रयोग आप निश्चित रूप से करिए और अपने परिवार, समाज को शांतिपूर्ण रहने में मदद करें। और इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करिए, शेयर करिए, अधिक लोगों तक फैलाइए, जिससे सभी लोग शराब से दूर रहें, शराब का सेवन न करें और पूरे परिवार में शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत करें। और इस दोनों प्रयोग से उसका स्वास्थ्य भी ज़बरदस्त रूप से स्वस्थ रहेगा और लीवर, हार्ट, किडनी सही रूप से काम करेगा। तो आज का वीडियो बस इतना ही है। मेरे वीडियो को अभी सब्सक्राइब करिए और अधिक लोगों तक फैलाइए। आज का वीडियो बस इतना ही। मेरे वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद।